दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam HELPER में। तो आज के इस वीडियो में हम SSC MTS को टारगेट करते हुए अंतिम लास्ट के जो 10 दिन बचे हैं आपके, उसमें हम 1000 जो क्वेश्चन है उसकी सीरीज चलाने वाले हैं, जिसमें हर हर दिन आपको जो है 100 क्वेश्चन मिलने वाले हैं। आज इसका पहला दिन है, कल आपको इसका दूसरा दिन है। आज यानी कि हम इस वीडियो में 100 क्वेश्चन करने वाले हैं, वो भी बहुत ही कम समय में, ठीक है। ये वाले ये जो क्वेश्चन हम लेके आए हैं ये वो क्वेश्चन है जो बार बार यानी कि लगभग 50 से ज़्यादा बार जो है Ssc ने जो है इस इन क्वेश्चनों को रिपीट किया है। प्रीवियस ईयर के ये क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है ना। अगर आपका पेपर है अक्टूबर के लगभग 5 तारीख के बाद से, तो पेपर से पहले इन प्रश्नों को अवश्य देख के जाएं, ठीक है ना। प्रीवियस ईयर के आधार पर होने वाले हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे जब मैं रोज़ वीडियो डालूंगा तो उसका जो नोटिफिकेशन है आपको ऑन हो जाएगा। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा पहला प्रश्न है कि जून 2019 की स्थिति के अनुसार भारत के रक्षा मंत्री कौन थे? तो ये राजनाथ सिंह हो जाएंगे, वर्तमान में भी यही हैं। ये उस समय करंट अफेयर का क्वेश्चन था जो उस समय पूछा गया था जब आपके 2019 में लास्ट ईयर पेपर हुए थे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि भाविसा सिंह जो है ये किस खेल से संबंधित है? तो कराटे से संबंधित हो जाएंगी, ठीक है। इसके बाद किस देश को कंट्री ऑफ विंड इंग्लिश में ही उन्होंने लिख के दिया था, यानी कि पवनों का देश किसे कहते हैं? तो डेनमार्क को पवनों का देश कहते हैं। और झीलों का देश किसे कहते हैं? तो फिनलैंड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक असंतृप्त कार्बन यौगिक नहीं है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ब्यूटेन। ब्यूटेन जो है असंतृप्त कार्बन यौगिक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पौधे को मिट्टी के द्वारा कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व प्राप्त होता है? तो सबको मालूम है जिंक जो है आपको पौधे को मिट्टी के द्वारा जो है प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामसर अभिसमय एक अंतर सरकारी संधि है जिसमें डैश के लिए फ्रेमवर्क प्रदान किया गया था। तो सबको मालूम है जो आर्द्र भूमि है वो कौन सी है? नम भूमि जो होती है हमारी, जो दलदली भूमि होती है उनको आर्द्र भूमि बोला जाता है। आर्द्र भूमि को लेकर एक कन्वेंशन हुआ था जिसे हम कहते हैं रामसर अभिसमय। जो कब हुआ था? 1971 में हुआ था। कब? 2 फरवरी 1971। आपको डेट सहित पूछा जाएगा क्योंकि 2 फरवरी को हम मनाते हैं वर्ल्ड वेटलैंड्स डे, यानी कि विश्व आर्द्र भूमि दिवस। इस बार की थीम थी वेटलैंड्स एंड वाटर करके, ठीक है। अभी वर्तमान में भारत में कितनी रामसर साइट हैं? तो 46 रामसर साइट हैं, ठीक है। वर्तमान में अभी 4 नई साइटों को जोड़ जोड़ा गया है। पहली है आपकी एक तो हरियाणा का कलेश्वर बांध कर कलेश्वर नेशनल पार्क है, दूसरा एक गुजरात का बधावना करके जगह है, एक थोला झील है जो कि गुजरात में ही है, और एक भिंडवासा करके जो हरियाणा का है। तो हरियाणा के 2 स्थल हैं और गुजरात के 2 स्थल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि गुजरात के जो सोमनाथ मंदिर पर किसने हमला किया था? तो महमूद गजनवी ने किया था। कब किया था? 1025 ईस्वी में किया था, ठीक है। और जो सारा जो है मंदिर को लूट कर ले गए थे, ठीक है। अभी वर्तमान में एक क्वेश्चन चल रहा है कि सोमनाथ मंदिर के जो ट्रस्टी हैं वो कौन है, ट्रस्ट कौन बने? तो वो बने हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, ठीक है ना, प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब एक क्वेश्चन था कि नवपाषाण स्थल दाउजली हैंडिंग कहाँ स्थित है? तो ये असम में हो जाएगा। ये क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है। ये क्वेश्चन मिलता नहीं है अक्सर, ठीक है ना, देखने को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है,
तो हमारा अगला प्रश्न है,
ये इस इस जो प्रश्न है इस पर स्टार लगा लेना, क्योंकि ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं इसे गलती कर देते हैं, ठीक है ना। सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक जी का मान सबसे पहले प्रायोगिक रूप से निर्धारित करने वाला व्यक्ति कौन था? तो हेनरी कैवेंडिश हो जाएंगे। स्टूडेंट्स इसका जो आंसर है वो लगा के आते हैं न्यूटन, और वहीं उनका हो जाता है गलत, ठीक है। तो इसको स्टार लगाना है, हेनरी कैवेंडिश इसके हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद बोला गया भारतीय संविधान के किस भाग में भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में जो है वर्णन किया गया, तो भाग आठ जो है इसमें केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है कि कौन सा ट्रॉफी या कप ब्रिज खेल से संबंधित है? तो होलकर ट्रॉफी का संबंध किससे हो जाएगा? ब्रिज खेल से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूता गीत किस राज्य से संबंधित है? तो ये वाला क्वेश्चन जान बहुत बार रिपीट होता है, इसको याद कर लीजिएगा। भूता गीत किस राज्य, किस भारतीय राज्य से संबंधित है? तो केरल से हो जाएगा। इसके बाद हरित क्रांति का संबंध किससे? तो गेहूं का उत्पादन है, सबको मालूम है, ठीक है। और इसके जो जनक थे वो कौन थे? एम एस स्वामीनाथन करके, ठीक है, याद रखना। इसके बाद भारतीय संविधान जो था इसकी प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? तो टोटल सात सदस्य हो जाएंगे प्रारूप समिति में। अध्यक्ष कौन था? भीमराव अंबेडकर जी जो है इसके अध्यक्ष हो जाएंगे, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था किस मिट्टी को खादर मिट्टी कहते हैं? तो जो जलोढ़ मृदा होती है इसको हम खादर मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना। इसके बाद बोला गया था कि भागीरथी नदी किस का, किस नदी का प्रमुख स्रोत है? तो गंगा का जो है प्रमुख स्रोत है भागीरथी नदी, ठीक है ना, ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम कर लेते हैं कि आनंद मठ पुस्तक के रचयिता कौन है? तो आनंद मठ जो पुस्तक थी हमारी, सबको मालूम है, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी जो हैं इनके रच, वो हैं रचयिता। और यहीं से हमने क्या लिया था? वंदे मातरम भी हमने यहीं से लिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि मिंजर मेला, जो मिंजर मेला है ये कहाँ पर लगता है? तो ये हिमाचल प्रदेश का लोकप्रिय एक मेला है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन जो है Ssc बहुत ज़्यादा ही रिपीट करता है। हिमाचल प्रदेश में लगता है मिंजर मेला, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा एक राष्ट्रीयकृत बैंक नहीं है, यानी कि जो नेशनलाइज बैंक नहीं है, ठीक है ना। तो इसमें से कौन सा हो जाएगा? बंधन बैंक जो हो जाएगा नेशनलाइज नहीं है। बाकी देना, पंजाब और इलाहाबाद ये नेशनल नेशनलाइज बैंक हो जाएंगे, यानी कि राष्ट्रीयकृत बैंक हैं। बंधन बैंक जो है ये नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से हरियाणा की पारंपरिक नाट्यशाला का नाट्यशाला का एक रूप कौन सा है? तो स्वांग हो जाएगा। इसमें क्या होता है, जो पुरुष होते हैं ना पुरुष, वो महिलाओं के वस्त्र पहनकर एक डांस करते हैं, तो उसी को हम बोलते हैं स्वांग। कहाँ पर होता है? हरियाणा में होता है। इसके बाद है कि पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने किस वर्ष में प्रथम लोकसभा चुनाव जीता था? तो ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था, ठीक है। इसका आ, सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौरासी के सम चौरासी में इन्होंने जीता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि जून 2019 तक की स्थिति के अनुसार जो है नोकिया जो था इसके सीईओ कौन थे? तो राजीव सूरी थे। वर्तमान में कौन है? तो पेक्का लुंडमार्क करके हो जाएंगे अभी जनवरी मतलब 2021 के संदर्भ में, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये फुल फॉर्म पूछा गया था आपसे कि एमओयू का पूर्ण रूप क्या होता है, तो मेमोरेंडम मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है, ठीक है ना, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गढ़ कटंगा निम्न में से किस जनजाति का जो है साम्राज्य था, तो गौड़ जनजाति का था गढ़ कटंगा, ठीक है। अगर गढ़ कटंगा से संबंधित कोई भी फैक्ट आता तो आप गौड़ ही लगाएंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम कब शुरू किया गया था, तो उन्नीस सौ छियासी में जो है आपका केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम शुरू हुआ था। नेक्स्ट है किस देश ने 19वीं शताब्दी से सार्वभौमिक मताधिकार का प्रयोग किया था, तो न्यूजीलैंड था जिसने 19वीं शताब्दी से सार्वभौमिक मताधिकार का प्रयोग किया था। फ्रेंड्स ये जो प्रश्न है ये वो वो प्रश्न है जो कि Ssc ने लगभग 50 से भी ज़्यादा बार जो है इनको रिपीट किया है, ठीक है। तो इनको आप बिल्कुल भी अंडरस्टैंड मत कीजिएगा, ठीक है ना। इनको आपको बिल्कुल देख के जाना है, परीक्षा से पहले दो तीन बार वीडियो देख लीजिएगा तो आपको अच्छे से ये क्वेश्चन रट जाएंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, उड़ीसा में सबसे बड़ी अप अप्रवाही पानी की झील कौन सी है, तो चिल्का झील है, जो कि भारत की सबसे खारे पानी की झील कौन सी हो जाएगी, चिल्का झील भी हमारे भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, इसलिए बोला गया था अप्रवाही पानी, यानी कि इसमें पानी का जो है प्रवाह नहीं होता है, रोकी हुई झील है, ठीक है ना। इस इस तरीके से इसमें पानी खारा रहता है। इसके बाद पूछा गया था कि डैश करके यहाँ खाली स्थान दिया था, एक ऐसे नृत्य का रूप है जो कला में हिंदू और मुस्लिम की विशिष्टता के अद्भुत संयोग का प्रतिनिधित्व करता है, यानी कि उसमें आपको हिंदू और मुस्लिम दोनों का सम्मिश्रण देखने को मिलेगा। तो कौन सा हो जाएगा, ये चार ऑप्शन दिए थे यहाँ पे, तो इसका सही आंसर होगा कत्थक। ये देखिए कत्थक आपको करते हुए दिख रहे होंगे, ठीक है ना। ये और ये कत्थक कहाँ पर होता है, तो यूपी, जो यूपी हमारा है ना उसमें होता है कत्थक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि बेगम हजरत महल जो थी इन्होंने किस विद्रोह संबंधित थी, तो सिपाही विद्रोह था अठारह सौ सत्तावन का, और इन्होंने कहाँ से भाग लिया था, तो लखनऊ जो हो जाएगा, लखनऊ से इन्होंने भाग लिया था बेगम हजरत महल ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक बुक थी कि a century is not enough, इसकी ये किस भारतीय पुस्तक क्रिकेटर का है, मतलब इनकी जो ऑटोबायोग्राफी थी ना, ऑटोबायोग्राफी उनका था a century is not enough, तो किसने लिखी थी, सौरभ गांगुली जी की हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम जो है ये कब पारित किया गया था, यानी कि जो आपका नरेगा होता है ना, नरेगा करके इस तरीके से पूछता है नरेगा, तो ये आया था आपका 2005 में, और मनरेगा कब आया था, 2009 में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की सबसे ऊंची प्रतिमा किसकी प्रतिमा है, तो सबको मालूम है सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो है प्रतिमा है, जो कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है। कहाँ पर स्थित है, गुजरात के भरूच जिले में, भरूच जिले में है, ठीक है। केवड़िया, केवड़िया करके सिटी लगती है वहाँ पर है, और इसकी हाइट जो है वो कितनी है, 182 मीटर हाइट हो जाएगी, ठीक है। किसे किसने बनाया था, तो रामजी सुतार करके इसके डिजाइनर हो जाएंगे। और इसका अनावरण कब किया था, 31 अक्टूबर 2018 को जो है इसका अनावरण किया गया था, ठीक है। तो ये फैक्ट सारे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्ट्रेट फ्रॉम the heart पुस्तक के लेखक कौन है, तो कपिल देव हो जाएंगे, जिन्होंने 1983 का वर्ल्ड कप जो है जिताया था, ठीक है ना। तो ये बहुत ही ज़्यादा फेमस बुक है स्ट्रेट फ्रॉम the heart, बहुत ही ज़्यादा बार रिपीट होती है बुक, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली में शामिल नहीं है, तो जिला परिषद शामिल है, पंचायत समिति है, ग्राम पंचायत है। ग्राम समिति जो है इसमें शामिल नहीं है। और इसे कब लागू किया गया था? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को इसे राजस्थान के नागौर जिले से लागू किया गया था पंचायती राज्य। संशोधन कौन सा है? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, किस राज्य की समुद्री तट की जो रेखा है वो सबसे लंबी है? तो गुजरात की हो जाएगी, जो कि हमारा पश्चिमी तट है, ठीक है। मैं ऐसा बना के दिखाता हूँ आपको, ये कुछ इस तरीके से हमारा भारत है, ठीक है। तो ये वाला जो है ना, ये वाला एरिया, ये वाला, ये जो हमारा गुजरात का एरिया है, इसकी जो लेंथ है वो है सोलह सौ किलोमीटर, जो कि हाईएस्ट है। यहाँ पर है आंध्र प्रदेश पड़ता है आपका, इसकी है ग्यारह सौ किलोमीटर, ठीक है। अगर आपसे पूर्वी तट पर पूछे तो ग्यारह सौ आंध्र प्रदेश, पश्चिमी पर पूछे सोलह सौ, ओवरऑल पूछे तो सोलह सौ, ठीक है, गुजरात की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस युद्ध में नेपोलियन की जो है पराजय हुई थी? तो वाटरलू का युद्ध हुआ था अट्ठारह सौ पंद्रह में बेल्जियम के खिलाफ, बेल्जियम में हुआ था, ठीक है, वाटरलू का युद्ध, जिसमें नेपोलियन की पराजय हुई थी, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट है कि किस रक्त ग्रुप वाले व्यक्ति को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है, यानी कि सर्वदाता, इंग्लिश में ही उन्होंने पूछा था, ध्यान रखना। सर्वदाता किसे कहते हैं? सर्वदाता रक्त समूह कौन सा है? तो ओ नेगेटिव, ठीक है, ओ नेगेटिव, ध्यान रखिए, ओ नेगेटिव जो होता है हमारा सर्वदाता होता है, खाली ओ मत लगा के आइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, योजना आयोग का गठन कब किया गया था? तो 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया था और इसे 1 जनवरी 2015 को, 1 जनवरी 2015 को क्या नाम दे दिया गया था? नीति आयोग, ठीक है, नीति आयोग का नाम दे दिया गया था इसे, ठीक है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टी नाइन प्रश्न हम करने वाले हैं। निम्न में से कौन एक बहुकोशिकीय जानवर नहीं है, यानी कि जिसमें मल्टीपल कोशिकाएं नहीं होती हैं, मतलब सिंगल कोशिका में जो होता है वो होता है हमारा अमीबा। देखिए मानव में बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं, बिल्ली में भी होती हैं, घोड़े में भी, बट अमीबा होता है सिंगल एक कोशिकीय जीव होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिग ट्वेंटी वन का उड़ान भरने वाली पहली भारतीय महिला वायुसेना अधिकारी कौन थी? तो अवनी चतुर्वेदी हो जाएंगी मिग ट्वेंटी वन का उड़ान भरने वाली, ठीक है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो जरा सा भी अच्छा लग रहा हो ना तो यार चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, जिन, जिस किसी का भी SSC MTS का एग्जाम है आने वाले दिनों में, ठीक है। बहुत ही मेहनत करके वीडियो बनाया गया है, बहुत ही चुन चुन के आपके लिए प्रश्न को लेकर आया गया है, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट प्रश्न जो है हमारा कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए पूछा गया था, प्रथम जो विश्व युद्ध हुआ था ना, इसमें अपने प्राणों का बलिदान करने वाले भारतीय सैनिकों की याद में बनाए गए अखिल भारतीय युद्ध स्मारक को आज किस नाम से जाना जाता है? तो इंडिया गेट, ठीक है। इंडिया गेट जो है हमारा वो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था ना, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर उन्नीस सौ चौदह से लेकर अठारह तक ये चला था, तो उसकी याद में बनवाया गया था इंडिया गेट को, ठीक है, याद रखिएगा। जो कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से सबसे पदार्थ, सबसे पदार्थ सब, निम्न में से कौन सा जो पदार्थ है वो सबसे कठोर है? तो सबसे कठोर कौन सा हो जाएगा? हीरा हो जाएगा, कोयला होगा नहीं, लोहा भी नहीं होगा, चांदी भी नहीं होगा, कौन सा होगा? हीरा हो जाएगा, ठीक है। हीरा सबसे कठोर पदार्थ है। अगर आपसे धातु पूछता है, धातु, तो धातु कौन सी हो जाएगी? ये पदार्थ पूछा, धातु पूछता तो हो जाती प्लेटिनम, ठीक है, प्लेटिनम धातु आपकी सबसे ठोस है।
नेक्स्ट देखिए, स्पर्श के कारण पौधों में होने वाली दिशात्मक वृद्धि को क्या कहते हैं? तो स्पर्शना, स्पर्शानुवर्तन कहते हैं, ठीक है। जैसे आप कोई पौधा है, मान के चलिए ये कोई पौधा है, ठीक है, ये कोई पौधा है, अगर आप इसको हाथ लगाएंगे तो इसमें जो वृद्धि होती है ना हाथ लगाने से, वो उसको बोलते हैं स्पर्शना, स्पर्शानुवर्तन, ठीक है ना, इस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि अमेरिका में यूएसए में यूएसए ने किस वर्ष लोकतांत्रिक संविधान को अपनाया था? तो सत्रह सौ सतासी में इसने लोकतांत्रिक संविधान को अपनाया था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है कि भारत में 500 और 1000 के करेंसी के नोट किस वर्ष में अमान्य घोषित कर दिए गए थे? तो 2016 8 नवंबर 2016 को जो है 500 और 1000 के जो नोट थे वो नरेंद्र मोदी जी ने बंद कर दिए थे। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से सबसे छोटा जो है जीवित पक्षी कौन सा था? ठीक है, सबसे छोटा पक्षी कौन सा होता है जीवित, जो कि जीवित है अभी, हमिंग बर्ड। ये आपको फोटो दिख रहा होगा, ठीक है ना, हमिंग बर्ड का। नेक्स्ट देख लीजिए, ग्यारह सौ बानवे के तराइन युद्ध के युद्ध में पृथ्वीराज चौहान किसके हाथों पराजित हुए थे? तो ये हुए थे मोहम्मद गौरी के। इससे पहले हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे का, ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान ने इन्हें डिफीट किया था, पर बानवे में मोहम्मद गौरी वापस आया और उसने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, मिस वर्ल्ड 2021 का जो खिताब है किसने जीता था? अभी ये वर्तमान की लेटेस्ट है, तो ये जीता है, ये मिस वर्ल्ड नहीं होगा, मिस यूनिवर्स होगा, ठीक है, मिस यूनिवर्स कर लीजिएगा इसे, मिस यूनिवर्स का। तो ये जीता है एंड्रिया मेजा, मैक्सिको की हैं, ठीक है, मैक्सिको की रहने वाली एंड्रिया मेजा, इन्होंने मिस यूनिवर्स का जो है खिताब जीता है 2021 में। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं कि भारत ने स्वतंत्रता होने के बाद पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय हॉकी टीम पर आधारित एक फिल्म बनी थी, कौन सी थी? गोल्ड। अभी मालूम होगा कुछ ही साल पहले एक गोल्ड फिल्म आपको देखने को मिलेगी, तीन से चार साल पहले, ठीक है, दो हज़ार सोलह या सत्रह में आई थी फिल्म, अक्षय कुमार की आपने फिल्म देखी होगी। तो ये हमारी, जब हमारा भारत आज़ाद हो गया था उसके बाद जो हमारा पहला गोल्ड ले गए थे ओलंपिक में, वो वही फिल्म के ऊपर था, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, महानदी और गोदावरी नदी के डेल्टा डैश मिट्टी से समृद्ध होते हैं, तो जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ जो मिट्टी होती है इससे समृद्ध है हमारे महानदी और गोदावरी के डेल्टा। नेक्स्ट है कि जीएसटी का जो पूरा अर्थ होता है वो क्या होता है? तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स आपका हो जाएगा जीएसटी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, पत्तियों में मौजूद हरा रंग जो है ये किस नाम से जाना जाता है? तो क्लोरोफिल इसका सही आंसर हो जाएगा। जो हरा रंग होता है ना पत्तियों का, वो किस किसके कारण होता है? क्लोरोफिल। और एक क्वेश्चन और पूछता है कि क्लोरोफिल जो होता है इसमें कौन सी धातु पाई जाती है? तो इसमें जो धातु पाई जाती है वो पाई जाती है मैग्नीशियम, ठीक है, मैग्नीशियम धातु इसके अंदर पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, डैश एक पक्षी है जो शांति का प्रतीक है, तो कबूतर जा जा जा, ये शांति का प्रतीक है। आपको मालूम हुआ जब चिट्ठी भेज भेजते थे हम प्राचीन काल में, तो एक कबूतर का यूज़ करते थे, उसके पैर में बांध देते थे, तो इसे शांति का जो है प्रतीक माना जाता था, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए कि आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक, यानी कि जो अपना वो होता है ना घर बनाने, घर बना वगैरह बनाते हैं या बिल्डिंग्स वगैरह बनाते हैं, तो इसकी एक तकनीक होती है जिसे बोलते हैं पिएट्रा ड्यूरा करके। निम्नलिखित में से किस स्मारक में पाई जाती है? ये चार ऑप्शन दिए थे, India Gate, Taj Mahal, Gate of India, Char Minar. तो जो पिएट्रा ड्यूरा तकनीक है, इस इस तकनीक का उपयोग करके किस जो है एक स्मारक को बनाया गया था? तो ताजमहल को स्मारक जाता स्मारक जो था इसे बनाया गया था, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसे याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है वो है नमक का रासायनिक नाम क्या होता है? तो सोडियम क्लोराइड हो जाएगा, इसका फॉर्मूला भी पूछा लेता है वो, तो एन ए सी एल हो जाएगा इसका फॉर्मूला। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, ठीक है, लावड़ी कौन से राज्य का लोक नृत्य प्रकार है? तो लावड़ी सबको मालूम है महाराष्ट्र में होता है। एक होता है तमाशा करके भी होता है, वो भी हमारा कहाँ होता है? तो महाराष्ट्र में हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है that is पुस्तक इंडिया 2020 किसने लिखी थी? एक बुक है इंडिया 2020, ये doctor A P J Kalam, A P J Abdul Kalam sir के द्वारा लिखी गई थी इंडिया 2020, ठीक है। इसके बाद है तमिलनाडु की एक प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य शैली कौन सी है? तो भरतनाट्यम। ये क्वेश्चन तो मान के चलिए कम से कम डेढ़ सौ से ज़्यादा बार ये रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन कि तमिलनाडु किस राज्य का है, तो किस राज्य का है? तमिल वो सॉरी भरतनाट्यम किस राज्य का है? तमिलनाडु का, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट है इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो ये थी आरती शाह, इंग्लिश चैनल, ठीक है ना। इंग्लिश चैनल को तैरकर पार करने वाली। इंग्लिश चैनल कहाँ स्थित है? तो ब्रिटेन और फ्रांस के बीच हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा जो नेक्स्ट प्रश्न है वो है नर्मदा जो नदी है ये मध्य प्रदेश में कहाँ से निकलती है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो अमरकंटक की जो पहाड़ियाँ हैं मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है अमरकंटक की पहाड़ियाँ, वहाँ से जो है आपकी नर्मदा नदी निकली हुई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र डैश है, तो प्राथमिक क्षेत्र कौन सा हो जाएगा? कृषि हो जाएगा। द्वितीय में उद्योग आ जाते हैं द्वितीय क्षेत्र में, जो इकोनॉमिक का द्वितीय क्षेत्र है उसमें, और तृतीय में आ जाती हैं सेवाएं, सेवा आती है तृतीय क्षेत्र में, ठीक है। तो पहला पूछा गया था कृषि हो जाएगा, तीनों मैंने आपको बता दिए, याद रखिएगा। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है that is Bharat का एक प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्र कौन सा है? तो उड़ीसा और झारखंड जो क्षेत्र है यहाँ से हमारा लौह अयस्क निकाला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि बेस्टिल जेल पर जनता के हमले की कौन सी घटना को जन्म दिया था? तो फ्रांस की जो क्रांति हुई थी ना, ये कब हुई थी? तो बेस्टिल जेल पर जनता के हमले के साथ इसकी शुरुआत हुई थी फ्रांस की क्रांति की। नेक्स्ट है डीएनए का पूर्ण रूप क्या होता है? तो डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड जो हो जाएगा आपका डीएनए का फुल फॉर्म हो जाएगा, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए कि 1920 में कहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक हुई थी? तो 1920 में कहाँ हुई थी? नागपुर जो है आपका हो जाएगा 1920 में, ठीक है। और इसकी पहली बैठक कहाँ हुई थी? तो उन्नीस सौ पचासी में हुई थी बम्बई में। कहाँ हुई थी? बम्बई में। इसके अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी जो आएंगे इसके अध्यक्ष हो जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक बुक है जिसका नाम है लाइट ऑफ एशिया, एशिया की ज्योति के रूप में किसे जाना जाता है? इनके ऊपर एक बुक भी लिखी थी। तो बुद्धा बुद्ध जो है, भगवान बुद्ध, इनको लाइट ऑफ एशिया यानी कि एशिया की ज्योति के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो फीमर, जो कि कहाँ स्थित होती है? जांघ में स्थित होती है फीमर। और सबसे छोटी अगर पूछे तो कान में होती है, कौन सी होती है वो? स्टेपीज होती है। कौन सी? स्टेपीज, स्टेपीज याद रखिएगा आप, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं नॉमिनल जीडीपी के आधार पर, नॉमिनल जीडीपी के आधार पर भारत 2018 में विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था था सातवीं। ये 2018 का पूछा गया था। वर्तमान में पूछे तो भारत छठी छठवीं अर्थव्यवस्था है, ठीक है। और किसी किसी रिपोर्ट्स में आपको पांचवी भी देखने को मिल जाएगा, तो वो रिपोर्ट्स के आधार पर है, ठीक है। वैसे ओवरऑल देखा जाए तो सिक्स्थ रैंक है अभी भारत की। नेक्स्ट पूछा गया था श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ था? तो 2009 में, जो उसके अंदर युद्ध चल रहा था, आंतरिक युद्ध वो हुआ था 2009 में समाप्त हो गया था। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, निम्न में से कौन सा अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है? तो लार जो ग्रंथि है अंतःस्रावी ग्रंथ का, अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है कौन? लार जो ग्रंथि हो जाएगी आपकी, क्योंकि जो लार ग्रंथि होती है ना, इससे हमें लार कहाँ निकलती है? बाहर की ओर, तो ये बाह्य स्रावी ग्रंथि है, ठीक है ना, बाह्य स्रावी, अंतःस्रावी नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट है, भारत देश का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो गोवा सबसे छोटा हो जाएगा। अगर आपसे सबसे बड़ा पूछता है तो हो जाएगा राजस्थान। कौन सा? राजस्थान सबसे बड़ा है क्षेत्रफल में, और सबसे छोटा हो जाएगा गोवा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो वो थी पीवी सिंधु, ठीक है। पहली बार 2016 में इन्होंने जीता था, बट अभी 2020 का चल रहा है, जिसमें कौन जीता है? हमारी जो मीराबाई चानू है, उन्होंने सिल्वर मेडल जीत लिया है, मीराबाई चानू, ठीक है। किससे संबंधित है? तो भारोत्तोलन से, यानी कि वेट लिफ्टिंग से संबंधित है, वेट लिफ्टिंग, ठीक है। इनकी कैटेगरी क्या है? उनचास किलोग्राम में ये उठाया था इन्होंने, ठीक है। याद रखिएगा, सारे फैक्ट मैंने बता दिए, ठीक है। एक और अगला प्रश्न है, जिन जेकस एक प्रसिद्ध डैश थे, तो चिंतक थे जी, है ना। जो जिन जेकस नाम का ये कोई व्यक्ति थे, तो इनके बारे में पूछा गया था, तो ये एक चिंतक थे, ठीक है। नेक्स्ट पूछा गया था सोवियत संघ यानी कि जो यूएसएसआर था ना, इसका किस वर्ष में ये टूट गया था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में ये विखंडित हो गया था, ठीक है ना, यूएसएसआर करके, ठीक है। नेक्स्ट पूछा गया वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? ये उस समय पूछा गया था, मैंने इसको लेटेस्ट कर दिया है। तो वर्तमान में कौन हो जाएंगे? एन वी रमन्ना, जो कि कौन से नंबर भी पूछा जा सकता है आपका, तो अड़तालीसवें नंबर के ही ये हो जाएंगे हमारे एन वी रमन्ना। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, जीएसटी का पूर्ण रूप पूछा गया था कि जीएसटी का जो पूरा अर्थ होता है वो क्या होता है? तो आपको मालूम है गुड्स एंड सर्विस टैक्स जो होता है वो जीएसटी का पूर्ण रूप होता है, ठीक है। पत्तियों में मौजूद हरा रंग किस नाम से जाना जाता है? तो क्लोरोफिल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। एक डैश एक पक्षी है जो शांति का प्रतीक है, तो कबूतर हो जाएगा, ठीक है। ये प्रश्न जो है रिपीट हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हुई है, ठीक है, तो हम ऐसा करते हैं यहीं से इसको रिपीट कर लेते हैं एक बार, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में आपको ये गलती नहीं होगी, ठीक है। पत्तियों में मौजूद हरा रंग तो क्लोरोफिल, ठीक है। चलिए आपका रिवीजन हो जाए एक तरीके से, ठीक है। डैश एक पक्षी है जो शांति का प्रतीक है, कौन सा हो जाएगा? कबूतर जो है ये शांति का प्रतीक हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है कि आर्किटेक्चर को जड़ने की तकनीक यानी कि पिएट्रा ड्यूरा निम्नलिखित में से किस स्मारक में पाई जाती है? तो ताजमहल मैंने बता दिया था आपको, ताजमहल में ये पाई जाती है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न जो था आपका वो था नमक का रासायनिक नाम क्या होता है? तो सोडियम क्लोराइड हो जाएगा नमक का जो रासायनिक नाम होता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, लावड़ी हमने देखा था, लावड़ी कौन से राज्य का लोकनृत्य है? तो महाराष्ट्र का हो जाएगा। पुस्तक इंडिया 2020 एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है ना। इसके बाद तमिलनाडु की प्रख्यात शास्त्रीय नृत्य शैली कौन सी हो जाएगी? तो भरतनाट्यम हो जाएगी। अगर आपसे कथकली पूछता है, कथकली, कथकली तो ये कहाँ से हो जाएगी? केरल की हो जाएगी, ठीक है, केरल, ठीक है, केरल। ये नेक्स्ट है कि इंग्लिश चैनल किस किसने पार किया था तैयार कर? तो आरती साहा भारतीय महिला है, ठीक है। नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? मध्य प्रदेश से, तो अमरकंटक की पहाड़ियों से। भारतीय जो अर्थव्यवस्था है का प्राथमिक क्षेत्र कौन सा है? तो कृषि जो है भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र हो जाएगा, ठीक है ना। भारत का एक प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्र उड़ीसा और झारखंड वाला बेल्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, बेस्टिल जेल पर जनता के हमले की कौन सी घटना को जन्म दिया था? तो हमने पढ़ा था अभी फ्रांस की क्रांति ने। डीएनए का पूर्ण रूप डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड हो जाएगा, ठीक है। 1920 में कहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था? तो नागपुर में मैंने अभी बताया था। स्थापना कब होती है? अठारह सौ पचासी में, और पहला अधिवेशन बम्बई में होता है अठारह सौ पचासी में, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है कि डैश को लाइट ऑफ एशिया यानी कि एशिया की ज्योति के रूप में भगवान बुद्ध को जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, मानव जो शरीर है इसकी सबसे लंबी हड्डी यानी कौन सी होती है? तो फीमर जांघ की, और सबसे छोटी मैंने बताई थी कान की होती है स्टेपिस की, ठीक है ना। इसके बाद नॉमिनल जीडीपी के आधार पर भारत 2018 में कौन सी अर्थव्यवस्था था? तो सातवीं हो जाएगा। श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ था? तो अभी बताया था मैंने 2009 में, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा सोच समझ के बनाया गया, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा रिपीट होते हैं, तो ठीक है ना। वीडियो को आप पूरा देखिएगा और वीडियो खत्म होते ही इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा नेक्स्ट वीडियो के लिए। नेक्स्ट वीडियो आएगी आपकी कल, ठीक है ना। चलिए तो अगला प्रश्न था, निम्न में से कौन सा अंतःस्रावी ग्रंथि के तंत्र का हिस्सा नहीं है? तो लार ग्रंथि हो जाएगी क्योंकि ये बाहर निकालती है लार को, ठीक है। तो चलिए हम लास्ट स्लाइड पर आ चुके हैं। भारत देश का सबसे छोटा राज्य हमने बताया था गोवा, सबसे बड़ा राजस्थान, ठीक है, सबसे बड़ा राजस्थान। ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो हमने बताया था पीवी सिंधु थी। जिन जेकस एक प्रसिद्ध कौन थे? तो चिंतक हो जाएंगे। सोवियत संघ वर्ष में टूटा था तो उन्नीस सौ इक्यानवे में ये टूटा था, ठीक है। और भारत में वर्तमान में जो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश सब कौन है? तो एन वी रमन्ना अड़तालीसवें नंबर के हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स हम हमारे पर यहाँ पर हमारा जो वीडियो है ये समाप्त हो चुका है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो और ये पचहत्तर से जो हंड्रेड क्वेश्चन थे ये रिपीट हो चुके हैं, किस कारण से ये तो देखना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। मैंने फिर भी आपको रिवीजन करा दिया, आपको ये रट चुके होंगे ये क्वेश्चन, ठीक है ना। तो यार फ्रेंड बहुत ही मेहनत करके वीडियो बनाया जा रहा है, प्लीज़ इसको दोस्तों के साथ शेयर करें और कल का इंतजार करें। कल हम फिर से सौ क्वेश्चन लेके आएंगे, आपको डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन मिलने वाला है आपके पेपर में, ठीक है। तो चलते हैं, तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, जय भारत।